हेलो दोस्तों, मैं हूं रमेश चंद्रा और आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Rydonn nursing academy पर। आज अपन डिस्कस करेंगे cranial nerves के बारे में कि कौन कौन सी cranial nerves होती हैं और उनका क्या क्या फंक्शन होता है। बहुत ही सिंपल तरीके से और ट्रिकी वे में मैंने इस वीडियो को बनाया ताकि आपको ये सारी इनका नाम भी याद हो जाएगा और इनके फंक्शन भी आसानी से याद हो जाएंगे। आपका कोई क्वेश्चन इससे गलत नहीं होगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Cranial nerves. Cranial nerves, पहला क्वेश्चन तो ये बनता है कि cranial nerves कितनी होती है, तो ट्वेल्व Pair होती है। कई बार आ जाता है ट्वेल्व, कुछ लोग ट्वेल्व ही कर देते हैं। ट्वेल्व Pair होती हैं। फर्स्ट ये क्लियर कर लीजिए। नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं। They are represent by Roman letter one to twelve. ये जो बारह Pair होते हैं उनको रोमन संख्या में अपन रिप्रेजेंट करते हैं एक से लेके बारह तक। On the basis of their origin site from the anterior to posterior of brain. जैसे इसका कहने का मतलब ये है कि जैसे ये अपना brain है, ये आपका ये फोरहेड है, ये आगे का पोर्शन है और ये बैकवर्ड पोर्शन है, इसका पोस्टीरियर पोर्शन है, ठीक है, ये कान है इस तरीके से, ठीक है। तो इनका आगे से लेके पीछे के क्रम में इनको नंबर दिए गए हैं। जो सबसे आगे आगे है उनको एक नंबर दिया गया है और जो सबसे सबसे पीछे है उनको बारह नंबर दिया गया है रोमन लेटर में। अंडरस्टूड। इस तरीके से आगे से पीछे के क्रम में ये अरेंज की गई है। तो इनको जिस नंबर पे है उसी हिसाब से इनको याद करना होता है। ओके, इनका नंबर अपन चेंज नहीं कर सकते। डायरेक्ट एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कि फिफ्थ cranial nerve कौन सी होती है, सेवन्थ कौन सी होती है, तो जो नंबर है वो ही cranial nerve है, आपको याद रखनी है। इसके अंदर कुछ अपन को ऊपर नीचे नहीं करना है। नेक्स्ट लाइन, Spinal nerves कितनी होती है? थर्टी वन Pair. ये एक्स्ट्रा पॉइंट है यहाँ पे। Cranial nerves से ट्वेल्व Pair और spinal nerve thirty one pairs. Next line पढ़िए। In twelve pair some are sensory nerves and some are motors and mixed also. देखो इन बारह पेयर्स में से कुछ है sensory nerve है जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से स्टिमुलेशन brain की तरफ लेके जाती है। कुछ मोटर हैं जो brain से लेके कुछ जो पार्ट होते हैं बॉडी के वहाँ लेके आती है, उनको मोटर बोलते हैं। और कुछ है दोनों का मिला जुला mixed. तो कौन सी मोटर है, कौन सी सेंसरी है, कौन सी mixed है, आगे अपन देखेंगे। उनको ट्रिक के अकॉर्डिंग मैंने सेट कर दिया है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट अपन आते हैं, आपको आता होगा इसके अंदर, आपको याद भी होंगे, लेकिन थोड़ा नए तरीके से मैंने इनकी ट्रिक बनाई है। देखिए पहले नाम पढ़ लेते हैं कौन सी हैं ट्वेल्व पेयर्स। फर्स्ट है Olfactory, second optic, next oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, vestibulocochlear, glossopharyngeal, vagus, accessory और हाइपोग्लोसल। ये टोटल बारह पेयर के नेम हैं। अब इनको याद कैसे करना है, देखिए मैंने ट्रिक बनाई है, आगे देखिए ये ट्रिक है, ठीक है। आपके पास कोई पुरानी ट्रिक भी होगी, ये इसकी ट्रिक बहुत चलती है। ये थोड़ा मेरा सिंपल सा ट्रिक है, ये आपको याद रह जाएगी अच्छे से। देखो ये तीन टायर बनाने हैं आपको, ये तीन टायर हैं, क्या है ये तीन टायर। फिर इनको लिखना है थ्री टायर, तीन टायर बनाने हैं, फिर इनको लिखना है थ्री टायर, मतलब ओ ओ ओ, थ्री टायर का टी, टायर का टी, मतलब तीन ओ और दो टी, थ्री टायर। अंडरस्टूड? पहले बना लो फिर लिख लो, मतलब तीन ओ और दो T, three tier. All friend we know vagus accessory है, थ्री टायर बना लिए। ऑल फ्रेंड्स वी नो मतलब सारे दोस्तों, वी नो हम जानते हैं, वेगस असेसरी है। एक लाइन याद करनी है आपको, three tier all friend we know vagus accessory है, ठीक है। तो इसमें olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, यहां तक हो गया। ऑल से एब्डुसेंस, फ्रेंड से फेशियल, और वी को आपको इस तरीके से वी लिखना है, डब्ल्यू ई नहीं लिख के वी, वी से आपकी कौन सी होगी, वेस्टिबुलो कोक्लियर। नेक्स्ट आपकी होगी ये जो नो है उसको अपन को गणित में लिखना है। देखो ये वी को तो ऐसे लिख दिया, नो को गणित में लिखना, और इस नो से ही देखो जी बनता है ग्लोसोफेरेंजियल। अंडरस्टूड? देखिए नो से ही ये जी बन जाता है ग्लोसोफेरेंजियल। अंडरस्टूड? We know, no से ग्लोसोफेरेंजियल, वेगस आपका सीधा आ गया, असेसरी का मतलब असेसरी है, है से हाइपोग्लोसल। सिंपल सा है, आप एक बार इसको लिख के एक बार उसको दो तीन बार पढ़िए, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। Three tier all friend we know vagus accessory है। इसमें वी ऐसे वी ऐसे लिखना है जिससे आपका वेस्टिबुलो कोक्लियर आ जाएगा, और जी ऐसे लिखना है, नो लिखते हैं, नो का के एन ओ डब्ल्यू नहीं, नो, नो मतलब गणित का नो, जिससे जी आपको याद रह जाएगा। तो ये टोटल हो गई three tier all friend we know gloss we know vagus accessory है। अंडरस्टूड? तो ये टोटल नाम olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens.
Facial, vestibulocochlear, glossopharyngeal, vagus, accessory और हाइपोग्लोसल। ये आपकी ट्रिक होगी। नेक्स्ट आते हैं कि भाई इसमें सेंसरी कौन सी है, mixed कौन सी है और मोटर कौन सी है। तो अपन को देखो सेंसरी याद रखनी है और mixed याद रखनी है, बाकी बच गई वो मोटर है। देखो इसमें जो बाकी बच गई वो मोटर है, इन दोनों को अपन याद कर लेंगे, ठीक है। सेंसरी, सेंसरी के लिए आपको एक ट्रिक याद रखनी रखनी है। ए दोहा, दोहे होते हैं ना, ये कबीर जी के दोहे, वैसे ए दोहा, एक दोहा है ना, ए दोहा, अंडरस्टूड। और दोहे को गाया जाता है तो सिंग, सिंग ए दोहा मतलब ए दोहे को गाओ। सिंग से आपको सेंसरी याद रह जाएगा और ए दोहा से देखो ए एक दो दो आ से आठ, ए दोहा, अंडरस्टूड। नेक्स्ट अपन आते हैं mixed के ऊपर। Mixed के आपको ये याद रखना है ट्रिक, सबकी पसंद, सबकी मतलब आपकी मेरी, सबकी मिली जुली मतलब mixed, सबकी से तो आपको mixed याद रह जाएगा। और पसंद मतलब पैसे पाँच, सौ से सात, नौ से नौ और दस से दस, पाँच सात नौ दस, सबकी पसंद, ठीक है। और जो बाकी बच गई तीन चार छः ग्यारह बारह, ये आपकी मोटर हो गई। ये सबसे पहले पढ़ते हैं अपन sensory nerves के बारे में। सेंसरी कौन सी थी? ए दोहा, सिंग, सिंग मतलब गाना है अपन को, सिंग से सेंसरी याद रख लो। और ए दोहा मतलब ए दो और आठ, ए दोहा। अब एक नंबर की कौन सी थी? थ्री टायर में से देखो first tier olfactory. Olfactory का मतलब ही क्या होता है? सूंघना, ठीक है, स्मेल से। ये तो नॉर्मल वाली, ये सबको याद रखा है। तो स्मेल का जो सेंसरी फंक्शन है वो Olfactory Nerve से हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्टिक, ऑप्टिक का मतलब देखना, जो विजन का सेंसरी फंक्शन है, जो विजन है वो किससे हो जाएगा? Optic Nerve से, जो कि सेंसरी है, ठीक है। ये आठवीं कौन सी है? Vestibulocochlear Nerve है। देखो इसमें दो वर्ड हैं, वेस्टिब्यूल और कोक्लियर, ये दोनों ही ईयर के पार्ट है। वेस्टिब्यूल आपका हियरिंग के लिए काम में आता है और कोक्लिया आपका बैलेंस इक्विलिब्रियम के काम में आता है। तो जो हियरिंग और इक्विलिब्रियम जो बैलेंस का काम है वो आपकी आठवीं नर्व करेगी। ये तो सिंपल है, इनके अंदर से डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आता है क्योंकि ये बहुत सिंपल है, सबको आता है। अब नेक्स्ट आते हैं अपन मोटर के ऊपर। यहाँ कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाता है, यहाँ थोड़ा ध्यान से सुनिए। मैंने इनको थोड़ा सा अरेंज कर दिया है, थोड़ा सिस्टमेटिकली अरेंज कर दिया है, आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। देखो तीन नंबर मोटर में कौन कौन सी थी?
जो बच गई तीन चार छः ग्यारह बारह, जो ये मोटर की जो स्टार्टिंग की जो तीनों हैं तीन चार और छः, ये आंखों के लिए जिम्मेदार होती है। जैसे मान लो इनके जो आंखों के जो फंक्शंस हैं वो इससे, Optic Nerve तो हो ही गया, वो तो अलग है, उसके अलावा जो बाकी वो फंक्शंस बच गए, जो मोटर फंक्शंस बच गए, वो इनसे होते हैं तीन चार और छः से, ठीक है, अंडरस्टूड। ये थोड़ा सा टिपिकल सा है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार घुमा घुमा के पूछे जाते हैं, तो जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे सुनते रहिए आप। मोटर के जो स्टार्टिंग की तीन और चार छः हैं वो आंखों के लिए, मोटर के लिए, मोटर जो फंक्शन है आईज के, उनके लिए जिम्मेदार हैं। कौन कौन सी हैं ये? थर्ड है आपकी ओकुलोमोटर, फोर्थ है आपकी ट्रोक्लियर, सिक्स्थ है एब्डुसेंस। एब्डुसेंस सबसे छोटी नर्व्स होती है, स्मॉलेस्ट, ठीक है, इनके अंदर cranial nerves के अंदर सबसे छोटी नर्व, ठीक है। फिर इलेवेंथ कौन सी है? Accessory Nerve है और हाइपोग्लोसल, अंडरस्टूड। अब अपन पढ़ते हैं, देखो आँख का डायग्राम मैंने बना दिया है, यहाँ पे लगा दिया है इसमें। तो आपकी जो तीन चार और छः आइज़ को के जो मोटर फंक्शन को है वो कंट्रोल करती हैं। अब आते हैं अपन Oculomotor Nerve पे, जो कि तीन नंबर की है, अंडरस्टूड। देखो जो आई, ध्यान से सुनना, जो आई की सात मसल्स हैं, अंडरस्टूड, ठीक है, आई की सात मसल्स हैं, ठीक है, छः तो आपकी एक्स्ट्रा ओकुलर मसल्स और एक आपकी ये आई लिड, जो ऊपर की आई लिड होती है उसकी मसल्स, ठीक है। ये टोटल आई का एक कंपार्टमेंट हो गया मसल्स का। अब अपन देखते हैं कि इनके अंदर कौन सी मसल्स कौन कंट्रोल करते हैं। देखो आई को आप पूरा जो फंक्शन बता देता हूँ आई का क्या क्या होगा। आपकी आई, आई की जो ऊपर की जो आई लिड है, ठीक है, इसको खोलने का काम, ठीक है, ये, ठीक है, लेविएटर पैल्पेब्री मसल्स काम करती है इसको। आँख की जो जो अपर लिड है उसको खोलने का काम करती है लेविएटर। लेविएटर का मतलब अपर उठाना, पैल्पेब्री जिसको विंक मसल भी बोलते हैं, विंक मतलब आंख मारना, आंख मारने वाली मसल्स होती है ये लेविएटर पैल्पेब्री, ठीक है, एक तो ये होगी। अब जो आँखों की जो आई बॉल है उसको छह मसल्स कंट्रोल और करती है, ठीक है, ठीक है, वो सारे नाम याद हो जाएंगे, आप टेंशन मत लो। वो छह मसल, तो एक तो आई लीड वाली और छह एक्स्ट्रा ओकुलर मसल्स, अंडरस्टूड। ये तो हो गया मसल्स का कंपार्टमेंट। बाकी बची प्यूपिल और लेंस, अंडरस्टूड, समझ गया। सात तो मसल्स और दो आपकी एक लेंस और प्यूपिल।
ये जो सारा कंपार्टमेंट है इसके अंदर, इनमें से दो चीज़ों को छोड़ के बाकी सबको कंट्रोल कौन करती है? तीसरी cranial nerve है ओकुलोमोटर। ठीक है, पढ़ लो। Levator palpebrae muscles, superior rectus muscles, medial rectus muscles, inferior rectus muscles, inferior oblique muscles. ठीक है, ठीक है, control of control of lens and pupil. ठीक है, ये होगी पांच मसल्स, पांच मसल्स होगी, दो बच गई, मैंने बताया दो को छोड़ के बाकी सारों को कंट्रोल कौन करता है? आपकी थर्ड नर्व। आई के दो मसल्स को छोड़ के कुछ भी आपको क्वेश्चन पूछे ना तो आपको तीसरे के ऊपर तीसरी cranial nerve को सही कर देना है। ठीक है, अंडरस्टूड। अब जो बाकी जो दो बच गई, दो काम, उनमें से एक एक काम आपकी बाकी वाली करेगी। मैंने बताया कि जो आपकी mixed हैं, अंडरस्टूड। देखिए जो आपकी मोटर नर्व्स हैं, जो cranial nerve जो मोटर हैं, उसमें से तीन, चार और छः ये आई के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये देखो मैंने यहाँ पे ये भी बना रखा है। ठीक है, तो इसमें ज़्यादातर काम अपना तीसरा कर देगी, बस दो मसल्स को छोड़ के। मैंने बताया अभी वो दो मसल्स में से एक ये करेगा और एक ये करेगा। तो अपन आते हैं चौथी के ऊपर, Trochlear nerves control superior oblique muscle, downward and outward movement करवाती है आई की। अब भी अब टेंशन मत लीजिए, अभी नेक्स्ट जो Tricks आने वाली है उसके अंदर आपको मूवमेंट भी याद हो जाएगी, मसल्स भी याद हो जाएगी, कौन सी नर्व कर रही है वो भी याद हो जाएगा। ठीक है, तो जो बाकी दो मसल्स बच गई थी, एक को चौथी करेगी और एक को एब्डुसेंस करेगी छठी। अब एब्डुसेंस कौन सी करेगी? Control the lateral rectus muscles, outward muscles. अब आप देखिए, मैं सिंपली आपको बता देता हूँ, जो भी मसल्स मैंने लिखी है उनके आगे इनका शॉर्ट फॉर्म लिखा है। जैसे सुपीरियर एक का एग्जांपल लेके देखते हैं, सुपीरियर रेक्टस तो उसको एस आर लिख दिया। ठीक है, जैसे इसको इन्फीरियर ओब्लिक मसल तो इसको आई ओ लिख दिया, ऐसे शॉर्ट फॉर्म बना दिया है मैंने। ठीक है, तो दो मसल बाकी कौन सी, एस ओ और एल आर, सुपीरियर ओब्लिक और लेटरल रेक्टस को छोड़ के बाकी जो भी फंक्शन है वो कौन कंट्रोल करेगा? आपका तीसरा cranial nerve है। और बाकी दो बच गए, उनमें से एक एक चौथी करेगी और एक आपकी करेगी ये एब्डुसेंस छठवीं। ओके, चलो आते हैं ट्रिक के ऊपर, इसको ध्यान से देख लीजिए आप। इसमें देखो लाइन पढ़ते रहो जो भी मैं बता रहा हूँ। आई को छह मसल्स कंट्रोल करती हैं, अंडरस्टूड? ओके, छह मसल्स कंट्रोल करती हैं, बताया मैंने आपको। नेक्स्ट लाइन पढ़िए, लेविएटर पैल्पेब्री, जिसको मिंक विंक मसल भी बोलते हैं, जो आई लिड को खोलने का काम करती है, खोलने का, ये भी आपको एक ध्यान रखना है, आई लिड को खोलने का, बंद करने वाली अलग में आएगी, फेशियल में आएगी, अंडरस्टूड। आई जो विंक मसल है, जैसे किसी को जैसे अपन बोलते हैं आंख मारना, ठीक है, तो आंख मारने के लिए अपन आंख को बंद कर लेते हैं, फिर उसको खोलते हैं, तो ये खोलना, विंक करना, ये कंट्रोल होता है। क्वेश्चन आए डायरेक्ट तो विंक को कंट्रोल कौन करता है, तो आपको आपको कौन सी मसल, कौन सी cranial nerve करनी है, थर्ड, अंडरस्टूड। तो लेविएटर पैल्पेब्री जो पैल्पेब्री विंक मसल्स है उसको आईलिड को खोलने का काम करती है, ठीक है। अब जो मैंने बताया कि ये इसको आईलिड वाले को उठा देते हैं मसल्स को, ठीक है, इसको तो तीसरी करती है, बाकी बची छः, छः मसल्स भरी जो जिनको एक्स्ट्रा ओकुलर मसल्स बोलते हैं, जो आई बॉल के ऊपर चिपकी रहती हैं, जो मसल्स जो आई बॉल की मूवमेंट किधर करवाना है उनको कंट्रोल करती है वो छः मसल्स। सातवीं कौन सी थी आपकी, ये लेवेटर पैल्पेब्री, इसको अलग कर देते हैं अपन, ठीक है। जो छः मसल्स बच गई इनको दो ग्रुप में डिवाइड कर लो आप, एक तो दो और एक चार। देखो यहाँ पे सिक्स मसल्स को दो ग्रुप में बांट लो, एक तो फोर और एक टू, ठीक है। एक को तो चार में बांट लिया, एक को दो में, तो मतलब चार एक जैसा नाम होगा और दो का अलग जैसा नाम होगा। जैसे फोर लिख दिया मैंने यहाँ और एक बार टू लिख दिया, F O you are, last में आपका आर आ रहा है इसके, तो ये आर वाली मसल्स हैं सारी की सारी। देखो S R I R M R L R, understood. Next, और ये टू वाला टी ओ डब्ल्यू लास्ट में आ रहा है ओ, तो ये ओ वाली मसल्स है सारी। तो जो दो है वो तो ओ वाली होगी, ओब्लिक मसल्स होंगी, और जो फोर हैं जो आर वाली होगी, जो रेक्टस मसल्स होगी, ठीक है। अब इनका नाम पढ़ लीजिए आप, सुपीरियर रेक्टस, इंफीरियर रेक्टस, एक ऊपर वाली एक नीचे वाली, मीडियल रेक्टस और लेटरल रेक्टस, ठीक है। मीडियल मतलब नाक की साइड, मीडियल साइड, और लेटरल साइड मतलब बाहर की साइड, आउटर कैंथस की तरफ, अंडरस्टूड। नेक्स्ट ओब्लिक पढ़ लीजिए, इंफीरियर ओब्लिक और सुपीरियर ओब्लिक। अब समझ में आया भाई? टोटल सेवन मसल्स बताई, एक तो ये आपकी आईलिड वाली और बाकी एक्स्ट्रा ओकुलर। आईलिड वाली को तीसरी cranial nerve कंट्रोल करेगी, बाकी बच गई छः, उनको दो ग्रुप में डिवाइड कर दो, ठीक है, एक तो फोर वाला और एक टू वाला। फोर लिखते हैं तो आर, तो आर वाली सारी, टू लिखते हैं तो लास्ट वाला ओ, तो ओ वाली, बस सिंपल सा काम है। नेक्स्ट आते हैं अपन, अब देखो कि कौन सी मसल्स कौन सा काम करती है। अब आप देख लो इसके अंदर ये डायग्राम है सिंपल सा, इसके अंदर ये भी आपको याद हो जाएगा, इसके लिए भी मैंने ट्रिक बनाई है। इन्फीरियर ओब्लिक क्या करती है, आई बॉल को ऊपर उठाती है और बाहर की साइड लेके जाती है। सुपीरियर रेक्टस क्या करती है, आई बॉल को ऊपर उठाती है और आई बॉल को मीडियल साइड लेके जाती है, नाक की तरफ, ठीक है। इन्फीरियर रेक्टस क्या करती है, आई बॉल को नीचे लेके जाती है और नाक की तरफ लेके जाती है, इनर साइड। अब जो इनर साइड है तो आई आई बॉल इनर साइड आएगी तो एडक्ट होएगी और आउट जाएगी तो अबडक्ट होएगी, ये तो सिंपली आपको पता होगा, ओके। और सुपीरियर ओब्लिक क्या करती है, आई बॉल को नीचे लेके आती है और आउटसाइड लेटरल। और लेटरल रेक्टस क्या करता है, आई बॉल को बाहर की तरफ लेके जाता है। और मीडियल रेक्टस क्या करता है, आई बॉल को नाक की तरफ अंदर की तरफ लेके आता है। तो ये छह मसल्स का यहाँ इस डायग्राम के अंदर काम है। अब आप इसमें कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये कौन सा डायरेक्शन किस तरीके से बता रहे हैं, इसका भी एक इलाज है। चलिए ये देखो, मैंने बताया है आर वाली और ओ वाली, आर वाली रेक्टस वाली, ओ वाली ओब्लिक वाली, ठीक है। तो जहाँ पे भी आर आए, आर का मतलब राइट मान लो आप, सही है, मतलब आर के पहले जो भी वर्ड लिखा हो, जैसे आर के पहले क्या लिखा हुआ, आई, आई लिखा हुआ है ना यहाँ पे, ठीक है, यहाँ आर के पहले आई लिखा हुआ है। आर का मतलब अपने मानना है राइट, राइट मतलब जो इसके पहले जो अक्षर लिखा हुआ है वो राइट है, वैसी ही डायरेक्शन देनी है उसको। जैसे आर है, इसके पहले क्या लिखा हुआ है, आई, इन्फीरियर रेक्टस है ना ये, I R का मतलब क्या है, इन्फीरियर रेक्टस। तो आर आ रहा है लास्ट में, तो इसके पहले वाला वर्ड सही है, मतलब इन्फीरियर लेके जाएगी। इन्फीरियर का मतलब आपकी आई बॉल को कैसे लेके जाएगी, कैसे लेके जाएगी, आई बॉल को लेके जाएगी नीचे, समझ में आया। और अंदर ले लो जो राइट थिंग्स हैं। देखो सब बोलते हैं कि जो भी आप बाहर राइट चीज़ें देखो, अच्छी चीज़ें देखो, उनको अंदर लो, अपने धारण करो, और जो रॉन्ग चीज़ें हैं उनको बाहर फेंको, ठीक है। यही तो बोलते हैं सब, वही चीज़ है। जहाँ पे आर आए तो उसके पहले वाला वर्ड राइट होगा, मतलब उस उसका जो नाम लिखा हुआ है वही डायरेक्शन दे दो, और राइट आए मतलब उसको अंदर भी लेना है, ठीक है, अंदर लेना है मतलब नाक की तरफ डायरेक्शन देगी। मतलब इन्फीरियर रेक्टस जो मसल्स है आई बॉल को डाउनवर्ड और इनवर्ड मूवमेंट करवाएगी। अब आप देख लीजिए पीछे वाले डायग्राम में इन्फीरियर रेक्टस, डाउनवर्ड और इनवर्ड मूवमेंट। सिंपल हो गया ना ट्रिक। नेक्स्ट, जहां पे भी एल आए, अंडरस्टूड, सॉरी ये ये मिस प्रिंट हो गया, यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है जहां पे भी ओ आए, ठीक है, जैसे आई ओ के क्या आ रहा है, ओ आ रहा है ना लास्ट में, ठीक है, जहां पे भी ओ आए तो उसका मतलब अपन को समझना है कि पहले वाला जो उसका वर्ड है उसको अपोजिट कर दो और मीनिंग एंड बाहर भेज दो। अपोजिट चीज़ है, गलत चीज़ है तो उसको आप बाहर भेज दो, ठीक है। जैसे आई ओ लिखा हुआ है तो ओ का मतलब अपोजिट, मतलब पहले वाले अक्षर को अपोजिट करना है, मतलब ये कौन सा है, आई ओ, इन्फीरियर ऑब्लिक मसल है ये, तो इन्फीरियर है, लेकिन ओ आगे लग गया तो इसका अपोजिट कर दो आप, तो मतलब ये इन्फीरियर मूवमेंट नहीं कराएगी आई बॉल को, सुपीरियर मूवमेंट करवाएगी, उसका उल्टा कर दो। और ओ है इसके साथ तो इसको क्या कर दो, बाहर अपोजिट कर दो, आउट फेंक दो, मतलब जो चीज़ गलत है उसको आउट फेंक दो, ठीक है। जहाँ पे भी आर आए उसको राइट कर दो, जो पहला वाला वर्ड है, और उसको अंदर ले लो। और जहाँ पे ओ आए तो जो वर्ड है उसको अपोजिट कर दो और उसको बाहर फेंक दो। मतलब इन्फीरियर ऑब्लिक अपवर्ड और आउटवर्ड मूवमेंट कराएगी, देख लीजिए इन्फीरियर ऑब्लिक ये रही, अपवर्ड और आउटवर्ड मूवमेंट करवाएगी, लिखा हुआ है साफ साफ, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। ये है अपना ट्रिक, जहाँ पे भी आपका आर आए तो उसके पहले वाले वर्ड को राइट मानना है और राइट चीज़ को अंदर ले लो। जहाँ पे भी ओ आए मतलब उसके पहले वाले वर्ड का अपोजिट कर दो और जो अपोजिट है तो उसको बाहर फेंक दो, बस ख़त्म काम, आपकी सारी जी इससे याद हो जाएगी, ठीक है। अब ये अपनी ट्रिक और जो मैंने आपको बताया, जो थर्ड cranial nerve है वो मैक्सिमम काम कर देती है आपके आईज़ के, बस दो चीज़ों को, दो मसल्स को छोड़ के, उन दो मसल्स को एक तो चौथी करती है, एक सिक्स्थ करती है। उसी को देखो, देखो तीन चार छः आपकी आईज़ को कंट्रोल करती है, ठीक है। तो जहाँ पे भी आई का कोई भी फंक्शन या कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको एक चीज़ याद रखनी है, त्रिनेत्र, ठीक है, नेत्र से रिलेटेड है, त्रिनेत्र ये याद रखना है। त्रि मतलब तीसरा और नेत्र मतलब आंख, मतलब जहाँ पे भी आई का क्वेश्चन आए आपको तीसरा करना है, तीसरी नर्व के ऊपर टिक करना है। लेकिन यहाँ पे एक शर्त है, दो चीज़ों को छोड़ के, एक्सेप्ट सोलर, सारे काम आई के तीसरी cranial nerve करेगी। किस चीज को छोड़ के? सोलर को छोड़ के। सोलर त्रिनेत्र सोलर को छोड़ के, ये आपको दिमाग में याद रखना है। अब सोलर को क्या लिखा? सो एस ओ, और लर को मतलब एल आर लिख दिया मैंने, ब्रैकेट में देख लीजिए आप। सोलर को कैसे लिखा है? सो को लिख दिया एस ओ और एल आर, मतलब ये आपकी सुपीरियर ओब्लिक और ये है आपकी लेटरल रेक्टस मसल्स। मतलब ये दो अलग अलग मसल्स हैं जिनको इनके अलावा बाकी तीसरी करेगी। समझ में आया? अब देखिए एस ओ को कौन सी करेगी और एल आर को कौन सी करेगी, वो भी एक फंडा है। देखो एस ओ को देखो, एस ओ लिखा हुआ है ना, ठीक है, तो ये कैसा सा दिखता है? पांच जैसा, तो इसका जस्ट पहले वाला डिजिट लिख दो चार, मतलब चौथी मस, चौथी मसल्स करेगी कंट्रोल। नेक्स्ट आइए एल आर, ठीक है, तो ये एल कैसा सा दिखता है, इसको उल्टा करोगे तो सात जैसा दिखता है ना, तो इसके जस्ट पहले वाला लिख दो, कौन सा? छठवां, मतलब छठवीं मसल्स करेगी। कंप्लीट काम, बिल्कुल दिक्कत ही नहीं होती है। सुपीरियर ऑब्लिक पूछा, मतलब superior oblique S O, S मतलब पांच जैसा दिखता है तो उसको जस्ट पीछे कर दो, सोलर के अंदर आता है ये, तो तीसरी तो करेगी नहीं, उसके अलावा करेगी। और एस ओ है इसका मतलब एस पांच जैसा दिखता है तो इसका पहले चौथी करेगी, सिंपल। और जहाँ एल आर लिखा हुआ है तो आपको समझना है सोलर सिस्टम में आ गया, एस ओ और एल आर, ये अब अलग से था, तीसरे में नहीं था। एल आर को कौन सी करेगी? एल सात जैसा दिखता है तो इसके पहले वाली लगा दो छः, तो वो करेगी छः। यहाँ पे एस ओ का मतलब है सुपीरियर ओब्लिक मसल्स और आपका एल आर का मतलब है लेटरल रेक्टस मसल्स। ठीक है, मैंने बहुत ही मेहनत की है इस ट्रिक को बनाने की। यदि आपको नहीं समझ में आई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर देना, मैं दोबारा ये वीडियो बना दूंगा, या फिर आप इसको दो तीन बार देख लेना ताकि आपके समझ में आ जाएगा। ठीक है, बहुत ही परफेक्ट ट्रिक बनी है ये। नेक्स्ट देखो तीन हो गई, चार हो गई, छः हो गई, आँख वाली मैक्सिमम तीन करेगी, चार आपकी एस ओ करेगी, अरे छः करेगी L R. Understood, complete. Next अपन बच गई ग्यारहवीं और बारहवीं। देखो ग्यारहवीं क्या है? Accessory nerve, नाम है इसका असेसरी। ठीक है, तो ये डायग्राम देखिए आप, इसके अंदर एक मतलब एक एक फ़ोटो बनाने की कोशिश की है। ये आपका हेड है और ये नेक है और ये शोल्डर है। ठीक है, इनकी नेक के ऊपर मैंने ये ग्यारह लिख दिया है याद रखने के लिए आपको, मतलब ये नेक को कंट्रोल करेगी, नेक और शोल्डर, ये बेस है ना एक का, ये शोल्डर पे टच हो रहा है ना, तो जो मूवमेंट ऑफ हेड है एंड शोल्डर है, इनको कंट्रोल आपकी असेसरी मसल्स करती, ये cranial nerve करेगी। ठीक है, और अपन फोर्सफुली जो रेस्पिरेशन लेते हैं, आप लेके देखिए एक बार, तो आपका जो आपका जो ये शोल्डर है ये इसके अंदर हेल्प करता है। यदि अपन फोर्सफुली रेस्पिरेशन करते हैं तो इसके अंदर अपना शोल्डर मूवमेंट करता है। देखिए आप, शोल्डर हेल्प करता है, मतलब ये मसल्स फोर्सफुल रेस्पिरेशन के अंदर भी हेल्प करती है। अंडरस्टूड। नेक्स्ट बच गई बारहवां। देखो बारहवां हाइपोग्लोसल, नाम से ही आपको पता पड़ेगा, हाइपो मतलब नीचे, ग्लोसल मतलब नर्व्स, ग्लोसल मतलब जीभ, हाइपो मतलब नीचे और ग्लोसल मतलब आपकी टंग, मतलब टंग के जस्ट नीचे। नीचे क्या होगा, टंग के जस्ट नीचे क्या होगा, जो आपकी पूरी टंग है, जो जीभ है, वो जस्ट नीचे जाके कैसे उसके बेस के अंदर जुड़ जाती है, ठीक है। और वो बेस क्या करता है, इस जीभ को हिलाता रहता है। अंडरस्टूड। ये देखिए डायग्राम के अंदर ये आपकी जीभ है और इसका जस्ट नीचे वाला पोर्शन जाके जुड़ती है ये वहाँ पे, और वहीं से ये मूवमेंट करती है ये जीभ, मतलब जो आपका जीभ का जो बेस है उसको मूवमेंट कराने के लिए हेल्पफुल है। तो हाइपोग्लोसल का मतलब क्या है, मूवमेंट ऑफ टंग, और जब जीभ हिलती है तभी अपन बोल पाते हैं, तो help of speech, help to speech. जीभ के नीचे की जड़ जो कि जीभ हिलाने के काम आती है। हाइपो मतलब नीचे और ग्लोसल मतलब जीभ, मतलब जीभ के नीचे उसकी जड़, और वो जड़ ही उसको हिलाती है, ठीक है। तो मतलब मूवमेंट ऑफ टंग और हेल्प टू स्पीच, ये आपकी मोटर्स भी होगी, सेंसरी हो गई, मोटर होएगी। नेक्स्ट अपन आते हैं अपने mixed के अंदर। देखो mixed के अंदर भी थोड़ी सी रामायण है, ठीक है। आप ऐसे ही सुनते रहोगे तो आपको कभी कंफ्यूज नहीं होगा। चलो चलते हैं, एक को करते हैं। देखो mixed को याद करने के लिए मैंने आपको बताया था सबकी पसंद, सबकी मतलब आपकी मेरी, mixed, mixed मतलब mixed आपकी cranial nerves कैसे याद रखनी है, पसंद से, पै से आपका पाँच, से से आपका सात, न से आपका नौ और द से आपका दस। अब देखिए पांचवी कौन सी है, Trigeminal. Seventh facial nerve है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नर्व। नौवीं glossopharyngeal and tenth vagus nerve. अब देखो इनके अंदर एक तो सबसे बड़ी है, मतलब लॉन्गेस्ट है, एक ए सॉरी एक तो सबसे लंबी है लॉन्गेस्ट, और एक सबसे बड़ी है लार्जेस्ट, इसी के अंदर है। देखो आपके पास क्वेश्चन आए कि सबसे बड़ी कौन सी है, मतलब सबसे largest, largest nerve cranial nerves आपको ये पूछे, या आपको पूछे लॉन्गेस्ट cranial nerves मतलब सबसे लंबी कौन सी है, तो आपके दिमाग में सेंसरी और मोटर को तो हटा ही देना, क्योंकि सेंसरी भी एक एक टाइप का ही है और मोटर भी एक ही टाइप का, इन दोनों का मिला जुला रूप मतलब बड़ा, मतलब लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट तो आपकी mixed में ही होगी, सही बात है, तो mixed के अंदर आ जाना। और mixed की मैंने आपको ट्रिक बता रखी है, पसंद है, पाँच सात नौ दस। तो ये जो आउटर साइड वाली हैं ये पाँच और दस यही हैं, इनमें से एक लॉन्गेस्ट है और एक है लार्जेस्ट। तो लॉन्गेस्ट देखिए, लॉन्गेस्ट की स्पेलिंग लिखोगे तो एल ओ आएगा ना पहले, एल ओ एन ऐसे आएगा ना, तो एल ओ ये देख लो, दस दस का आप ऐसे बना सकते हो एल ओ। तो लॉन्गेस्ट आपकी टेंथ और आपकी लार्जेस्ट है फिफ्थ। अंडरस्टूड, ख़त्म। यहाँ का एक तो कन्फ्यूजन ये ख़त्म हो गया आपका। अब अपना ये यहाँ पे मैंने देखो लिख दिया है, ये एक ट्रिक है, स्क्रीनशॉट ले लेना। mixed की फाइव सेवन नाइन टेन, ये कोने वाली एक तो होगी लार्जेस्ट और एक होगी लॉन्गेस्ट। लॉन्गेस्ट को देखो ये दस जैसा ही तो दिख रहा है यार, ये देखिए लॉन्गेस्ट और ये लार्जेस्ट। नेक्स्ट मूव करते हैं Trigeminal nerve पे। भाई Trigeminal nerve पांचवी नर्व है, ठीक है, ये मैंने बता ही दिया आपको लार्जेस्ट, ठीक है। आपने एक डिसऑर्डर पढ़ा होगा ट्राइजेमिनल न्यूरोलजिया, जो आए दिन अखबार में भी आता रहता है कि सलमान खान को ट्राइजेमिनल न्यूरोलजिया है। उसके अंदर क्या होता है, जब पेशेंट मुँह धोता है या फेस को टच करता है और ब्रश करता है, उससे क्या स्टिमुलेट हो जाती है Trigeminal nerve और पेन होता है बहुत भयंकर, ठीक है। मतलब आपको पता है ये फेस के ऊपर सेंसरीज सेंसेशन के लिए जिम्मेदार है। अंडरस्टूड। ये चीज़ आपके बैठ जानी चाहिए दिमाग में। इसको डेंटिस्ट नर्व भी बोलते हैं। इसका नाम ट्राइजेमिनल क्यों है? इस क्योंकि इसके अंदर ट्राई मतलब तीन ब्रांचेज हैं। एक है आपकी आंखों के आसपास वाली, जो ये देखो ग्रीन एरिया लिखा रखा है, वो है ऑप्थेल्मिक रीजन। फिर ये रेड एरिया जो नाक के आसपास और अपर होठ के आसपास, ये जो अपर लिप है उनके आसपास है, वो है आपकी मैक्सिलरी। और जो ये ब्लू वाला जो बता रखा है जो लोअर चिन के आसपास है, ये है आपकी मैंडिबुलर ब्रांच। ये तीन ब्रांच है इसकी, ठीक है। ये Trigeminal nerves तीन ब्रांच में बढ़ जाती है, जो कि एक आंखों के आसपास का एरिया और एक अप, ये अपर लिप वाला एरिया और एक चिन वाला एरिया अलग अलग कंट्रोल करती हैं। अंडरस्टूड। इसकी थ्री ब्रांचेज हैं, आपको समझ में आया। अब ये ऐसे देखो एक मुखौटा सा बना रखा है ना एक चेहरे के ऊपर, तो आपको जैसे ही Trigeminal nerves काम सामने आए, कोई भी क्वेश्चन आए या कोई भी आपसे पूछे, तो आपको ये मुखौटा याद आना चाहिए, या फिर आपको सलमान खान वाला वो डिसऑर्डर याद आना चाहिए ट्राइजेमिनल न्यूरोलजिया, क्योंकि उसको फेस के ऊपर पेन होता है, वो सेविंग बनाता है तो भी पेन होता है, टच करते तो भी पेन होता है, ठीक है।
अब इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम तो मैंने आपको बातों ही बातों में बता दिया। जो आपका सेंसेशन है फेस के ऊपर, जो फेस की जो स्किन है, जो मुखटा आपने लगा रखा है इतनी इतनी दूर के अंदर जो भी सेंसेशन आपका, जो भी टच का सेंसेशन हुआ या कोई भी पेन का सेंसेशन हुआ, what ever sensation, sensory जो भी काम है वो आपकी ये नर्व करेगी, ट्राइजेमिनल न्यूरोलजिया। दांत का जो दर्द होता है वो भी इसी के कारण होता है, ठीक है। तो जो मुखटा लगा रखा था आपने उसके अंदर अंदर, ठीक है। एक ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ये बहुत बार पूछा गया है, जॉ मसल्स मूवमेंट, चेविंग या मैस्टिगेशन, ये सारी बातें हैं कि आपको पता होगी। देखो आप एक इस तरीके से याद रखना, जैसे ट्राइजेमिनल आए तो आपको वो मुखटा याद आ जाएगा, अंडरस्टूड, ठीक है। अब मुखटे के अंदर आप अपना जो हैंड है अपने चेहरे के ऊपर लगा लीजिए, जैसे कोई मुखटा लगाते हैं ना वैसे। अब आप देखो क्या चीज़ हिला पा रहे हो आप, ये नीचे वाला जबड़ा हिला सकते हो आप, इससे आवाज़ कीजिए, आप पूरा हिला रहे हो ना ऊपर नीचे, मतलब जो आपने टच किया है फेस के ऊपर, जहाँ जहाँ मुखटा लगा है वहाँ का तो सेंसरी पोर्शन टोटल, और आपको जबड़े का हिलाने वाला मोटर पार्ट, ये कौन करेगा आपका ट्राइजेमिनल। आप मुखटा लगाने के बाद भी टोडी हिला सकते हो अपनी, अपना खाने का काम कर सकते हो। आप ऐसे बोल सकते हो कि आप मुखटा लगाने के बाद में भी चिंगम खा सकते हो, खा सकते हो ना। तो मुखटा लगाया वहाँ पे सेंसेशन, और जो आपका जबड़ा हिल रहा है उसका आपका मैस्टिकेशन, वो काम करेगी आपकी ट्राइजेमिनल। अब देखना आगे यही जस्ट उल्टा हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं अपन Facial Nerve के ऊपर। तो Facial Nerve आपको नाम से पता पड़ेगा फेस, लेकिन फेस का सेंसरी पोर्शन तो ले गया कौन, आपका ट्राइजेमिनल, पक्का। तो फेस का मोटर पोर्शन बचा, किसको छोड़ के, जबड़े को छोड़ के, जबड़ा उधर चला गया। तो जो मोटर फंक्शन है, जो फेस का, जो आपका फेशियल एक्सप्रेशन बनाते हो आप, फेस को हिलाते हो ऐसे करके, वो टोटल इससे कंट्रोल होगा। फेशियल एक्सप्रेशन आपके कंट्रोल होंगे Facial Nerve से, लेकिन फेस के ऊपर जो सेंसरी पोर्शंस है वो ट्राइजेमिनल के आएंगे, अंडरस्टूड। और जीभ का देखो, आप वो चबा रहे थे, वो चबाना किस कौन कंट्रोल कर रहा था? आप चिंगम चबा रहे थे, वो कौन कंट्रोल कर रहा था? मुखट्टा लगा के आप चिंगम चबा रहे थे, वो आपका ट्राइजेमिनल। चिंगम चबा रहे थे, वो चबाना कंट्रोल कर रहा था ट्राइजेमिनल, लेकिन वो चिंगम का जो स्वाद है वो कंट्रोल आपका फेशियल करेगा। और इस स्वाद भी जो टेस्ट है उसको भी दो भागों में डिवाइड कर दिया अपन ने, जीभ को जो टू थर्ड आगे वाली मतलब और वन थर्ड पीछे वाली। जो आगे का जो जो टू थर्ड पोर्शन है टंग का, उसके द्वारा जो टेस्ट का अनुभव होता है वो Facial Nerves करती हैं, और बाकी का जो वन थर्ड है वो दूसरी नर्व्स करेगी।
अंडरस्टूड? तो आपको जो जस्ट जैसे मैंने आपको नेत्र आते ही क्या करना है, त्रि त्रि आना है ना, बताया था आपको, दो चीज़ों को छोड़ के, सोलर को छोड़ के, और उसको करेगी चार और छः। वैसे ही यहाँ पे भी है। फेस, फेस को कौन कंट्रोल करेगा? फेस से फाइव और से से सेवन, फेस को पांचवी और सातवीं नर्व्स कंट्रोल करेगी, cranial nerves. ओके, अब पांचवी क्या करेगी? फेस के ऊपर का टोटल सेंसरी और जबड़े को हिलाने वाला मोटर, समझ में आ गया। और सातवीं कौन सा करेगी? फेस को टोटल हिलाने वाला, मतलब फेशियल एक्सप्रेशन, और सेंसरी अंदर वाला, जीभ का जो आगे वाला पोर्शन है टू थर्ड, वो कंट्रोल करेगी कौन? आपकी फेशियल। ओके, इजी। यहाँ बहुत कंफ्यूजन है, यहीं से बनते हैं क्वेश्चन, और बाकी एक मान लो कि नॉर्मल सबको आते हैं, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। आपकी बची नेक्स्ट ग्लोसोफेरेंजियल नाइन्थ। तो इसका वर्ड से मीनिंग निकलता है, ग्लोसो मतलब जीभ, टंग, और फेरेंजियल मतलब फेरिंग्स। अब जो आप सोचो फेस का जो वन थर्ड बच गया पीछे वाला, ये यहाँ आ जाएगा, ठीक है। Remaining portion of one third portion tongue for taste, ये ग्लोसोफेरेंजियल करेगी। और फेरिंग्स है, मतलब फेरिंग्स क्या करता है, ये पीछे का पोर्शन ये निगलने का काम करता है। जो फेरिंग्स के ऊपर आपका जो भी मसल्स हैं वो निगलने के लिए जिम्मेदार होती हैं, तो वो control of muscles, pharynx, swallowing और गैग रिफ्लेक्स, ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि गैग रिफ्लेक्स के लिए जिम्मेदार cranial nerve कौन सी है, तो आपको आंख मीच के नवी करनी है, ठीक है। गैग रिफ्लेक्स के लिए जिम्मेदार कौन सी नर्व है? आपकी फेरिंग्स जिम्मेदार होएगा आपका, तो आपको ये ग्लोसोफेरेंजियल नर्व करनी है। और यहीं गले के आसपास ही आपकी पैरोटिड ग्लैंड और टॉन्स टॉन्सिल होते हैं, तो उनको भी ये कंट्रोल करेगा। और यहाँ पे भी कैरोटिड जो आपकी वेंस और आर्टरी होती है उनके आसपास आपके बैरो रिसेप्टर और जो कीमो रिसेप्टर पाए जाते हैं, कीमो फॉर पीएच और बैरो मतलब आपकी बीपी के लिए, प्रेशर के लिए डिटेक्शन करते हैं, वो भी इसी से कंट्रोल होंगे। अंडरस्टूड? तो ग्लोसोफेरेंजियल मतलब जीभ का रिमेनिंग पोर्शन और फेरिंग्स मतलब स्वॉलोइंग। और फेरिंग्स के आसपास की चीज़ें मैंने आपको बताई दी, पैरोटिड ग्लैंड, टॉन्सिल और आपका जो बैरो रिसेप्टर और कीमो रिसेप्टर है वो वो इसके अंदर ही आएंगे। नेक्स्ट आपकी लास्ट वन वेगल नर्व, जो कि आपकी लॉन्गेस्ट है, मैंने बता दिया आपको पहले ही, ठीक है। ये क्या करेगी, जो भी इंटरनल ऑर्गन है जो कि थोरेक्स और एब्डोमेन में पाए जाते हैं, जैसे हार्ट हुआ, लंग्स हुआ, अपर जीआईटी ट्रैक्ट हुई, other organ of chest and abdomen हुए, ये सारों को कंट्रोल करती हैं। ऐसे मान लो आप तो थोरेक्स और आपकी एब्डोमन के जो भी ऑर्गन्स हैं जिनसे सप्लाई आती है वो आपकी वेगल नर्व है कंट्रोल करती है।
इतने ही इंपॉर्टेंट है आपके, इतना बहुत है। यहाँ पे मेरा cranial nerves का वीडियो कंप्लीट होता है, ठीक है। यदि आपको ये अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।